Hello students, welcome to AffairsCloud, Learn to Lead. My name is Vikas Rana. So students, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर क्लाउड्स के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं थ्रू प्ले स्टोर। ये एप्लीकेशन एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए अवेलेबल है। Once you have downloaded, log in through your Gmail ID and आपको होम पेज पे ट्रांसफर कर दिया जाएगा। आप होम पेज पे देखेंगे आपको जो भी कोर्स ऑफर किए जाते हैं हमारे द्वारा एंड जो आपने कोर्स परचेज किया हुआ है। अगर आप विकास 10 का कोड यूज करते हैं तो आपको स्ट्रेट अवे 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। बट हमारा कोर्स इतना बेटर क्यों है? वाई वी थिंक कि हमारा course one of the best course है in the industry for preparing for current affairs, क्योंकि हम current affairs डेली बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं, जिसमें से डेली बेसिस पे आपको 20 क्वेश्चंस की क्विज प्रोवाइड की जाएगी जो आपकी रिवीजन में बहुत हेल्प करेगी। एक पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी डेली बेसिस पे of the current affairs of that particular day. Similarly weekly basis पे आपको 50 क्वेश्चंस की क्विज और PDF of compiled current affairs of week and monthly basis पे आपको एक टॉप 100 current affairs की पीडीएफ प्रोवाइड करी जाएगी जो उस पूरे महीने का current affairs का जिस्ट होगा, जो प्रिपरेशन में रिवीजन पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको लगेगा हम सिर्फ इतना प्रोवाइड करते हैं, लेकिन नहीं, हम इंग्लिश के साथ साथ आपको हिंदी में भी ये सारी चीजें प्रोवाइड करते हैं। नॉट जस्ट दिस, हम आपको बैंकिंग अवेयरनेस के भी current affairs प्रोवाइड करते हैं, बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस भी डिस्कस कराते हैं ताकि आपकी रिवीजन हो सके फॉर बैंकिंग एग्जाम। इसी के साथ साथ हम एक नई तरीके की पीडीएफ्स आप सभी के लिए लाए हैं, एक इंटरेस्टिंग वे ऑफ लर्निंग, वो है इंफोटेनमेंट इन्फोग्राफिक्स। बड़ा ही मजेदार तरीके से आप इनको एंजॉय करते हुए पीडीएफ्स को पढ़ सकते हैं, तो इनको जरूर चेक कीजिएगा। इसी के साथ साथ हम आपको 20 टॉपिक वाइज current affairs भी रिवाइज कराते हैं डेली बेसिस पे। डेली एक एक टॉपिक की वीडियो आती है हमारे यूट्यूब चैनल पे, जो 20 टॉपिक्स हैं, जैसे apps and web portals, important days, books and authors, आपके national affairs, international affairs, sports, defence, awards, इन सभी टॉपिक्स को हम मंथली बेसिस पे कवर करते हैं। एंड डेली हमारे यूट्यूब चैनल पे आपकी daily videos, monthly videos, weekly videos, topic wise videos, ये सब कवर करा जाता है, जो बहुत हेल्पफुल रहता है प्रिपरेशन के लिए। So I think this is the best course that you can find for current affairs. Hello students, how are you all? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में 1 नवंबर के इंपॉर्टेंट current affairs हम डिस्कस करेंगे। ये सेशन बहुत अच्छा रहेगा, तो एंड तक वीडियो से बने रहिएगा। तो आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, twelfth edition of defence expo कहाँ पर हुआ था? तो यहीं पे देखो, अगर ये डिफेंस की जगह अगर ऐसे भी आ जाए ना डिफेंस एक्सपो, तो याद रखना डेफ एक्सपो भी आपका क्या है, डिफेंस एक्सपो ही, जिसका भी हमें ट्वेल्थ एडिशन देखने को मिला था। क्वेश्चन पूछा जा रहा है लोकेशन क्या रहेगी, कहाँ पे देखने को मिला था? ये देखने को मिला था गांधीनगर गुजरात में। सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही बनता है कि कहाँ देखने को मिला था, गांधीनगर, और स्टेट पूछा जाए तो गुजरात में देखने को मिला था। फिर इसी के साथ साथ याद रखेंगे इसी को यहाँ पे ये किस थीम पे बेस्ड था, एक थीम थी जिस पे ये बेस्ड था, वो थी क्या, किस थीम पर आपका डिफेंस एक्सपो बेस्ड था? पाथ टू pride. ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट। ये बिगेस्ट एवर डिफेंस एक्सपो था जो कि हमारा ट्वेल्थ एडिशन का था, गुजरात गांधीनगर में हुआ था। फिर इसी से रिलेटेड आपको एक और चीज याद रखनी है। पहले तो कि ये आठ अठारह से बाईस अक्टूबर के बीच में हुआ था। इसी के दौरान कुछ अवार्ड से सम्मानित किया गया था। जो अवार्ड आपको याद रखना वो है रक्षा मंत्री अवार्ड फॉर एक्सीलेंस 2021 2022 के लिए। आई रिपीट, रक्षा मंत्री अवार्ड फॉर एक्सीलेंस 2021-22 के लिए। ये इस अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया था ड्यूरिंग दिस डिफेंस एक्सपो? वो है data patterns private limited. Data patterns private limited, ये याद रखना, ये आपकी चेन्नई तमिलनाडु बेस्ड ये कंपनी रहेगी जो कि आपकी defence and aerospace electronic systems में डील करती है और इन्हीं को राष्ट्रीय, इन्हीं को रक्षा मंत्री अवार्ड फॉर एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया था ड्यूरिंग दिस डिफेंस एक्सपो। तो ये एक एडिशनल इंफॉर्मेशन है जो कल की वीडियो से, कल भी हमने पढ़ाया था डिफेंस एक्सपो के बारे में, लेकिन ये एक एडिशनल इंफॉर्मेशन है जो आपको याद रखनी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। How many states and union territories has signed an MOU with Ministry of Education for upgradation to PM Shri schools? अब PM Shri schools, सबसे पहले तो अगर ये कोई स्कीम है किसके द्वारा लॉन्च की गई, ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है सबसे पहली बात। फिर अगर ये स्कीम है पीएम श्री है तो इसकी कुछ फुल फॉर्म भी होनी चाहिए जो आपको पता होनी चाहिए। तो पीएम श्री की फुल फॉर्म क्या होती है, वो है प्रधानमंत्री school for rising India. I repeat, Pradhan Mantri schools for rising India, ये आपकी फुल फॉर्म रहेगी पीएम श्री स्कूल की स्कीम की। ये पीएम श्री स्कीम बेसिकली क्या है कि जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं या फिर जो स्कूल्स आपके प्राइवेट गवर्नमेंट एफिलेटेड दोनों स्कूल्स हैं, उनको <clears throat> अपग्रेड करने के लिए, वहाँ पे बेटर फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए, वहाँ पर बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करने के लिए, बच्चों को बुक्स, आपको black board, proper black board, आपकी क्लासरूम हो वेल वेंटिलेटेड हो जो इंफ्रास्ट्रक्चर के अंडर आ जाता है, बेंचेस हो प्रॉपर बैठने के लिए, आपका ब्लैक बोर्ड अच्छा हो, ठीक है, ये सारी फैसिलिटीज़ एक इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए, बेसिकली कह सकते हैं ओवरऑल स्कूल्स को डेवलप करने के लिए, अपग्रेड करने के लिए ये पीएम श्री स्कीम लॉन्च की गई थी गवर्नमेंट के द्वारा या फिर हम कह सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा। तो यहीं पे आपको याद रखना है <clears throat> केंद्र विद्यालय, नवोदय विद्यालय, इन्होंने भी एमओयू साइन किया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ ताकि इनके स्कूल्स को अपडेट किया जा सके, अपग्रेड किया जा सके। यहीं पे पूछा जा रहा है कि कितनी स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज ने भी ये एमओयू साइन किया है, तो याद रखेंगे तेरह स्टेट्स एंड तीन यूनियन टेरिटरीज। तीन यूनियन टेरिटरीज कौन सी हैं? चंडीगढ़, दादरा नगर हवेली एंड जम्मू कश्मीर। इन्होंने एमओयू साइन किया। एंड ओवरऑल अगर क्वेश्चन पूछा जाता तो ओवरऑल 14,500 हम स्कूल्स को यहाँ पे अपग्रेड करने की बात की गई under this central sponsored scheme Pradhan Mantri school for rising India, जो कि पीएम श्री स्कीम रहेगी। काफी इंपॉर्टेंट। यहीं पर जो स्कूल्स अपग्रेड किए जाएंगे आपकी central government, state government, local bodies या यूनियन टेरिटरी अगर वो है तो इन सारी गवर्नमेंट जो वहां पर है उनके द्वारा मिलके इन स्कूल्स को अपग्रेड किया जाएगा। नेक्स्ट आ जाते हैं किस स्टेट के द्वारा नॉर्थ ईस्ट का पहला फिश म्यूजियम यहां पर लॉन्च किया गया। ठीक है, तो सबसे पहले अगर स्टेट का ही नाम पूछूं तो याद रखेंगे अरुणाचल प्रदेश वो स्टेट रहेगी। ठीक है, जहां पर नॉर्थ ईस्ट का पहला फिश म्यूजियम लॉन्च किया गया। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है एक है तारीन फिश फार्म। इस तारीन फिश फार्म को अपग्रेड किया गया किसमें? आ, इसको अपग्रेड किया गया इंटीग्रेटेड एक्वा पार्क में, आईएपी में, इंटीग्रेटेड एक्वा पार्क। और इस इंटीग्रेटेड एक्वा पार्क में ही आपका ये फिश म्यूजियम लोकेटेड रहेगा। ठीक है, यहाँ पर जो आपके लोकल एरिया के फिशेज रहेंगी वो सारी प्रेजेंट रहेंगी। 45 करोड़ की लागत से इसको कुछ बनाया जाएगा। ठीक है, जिसमें से टोटल 50 करोड़ की लागत से बनाया जाएगा, जिसमें से 45 करोड़ आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड किया जाएगा। ऑलराइट, काफी इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। अगर मैं अरुणाचल प्रदेश की बात करूं तो चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू जी। गवर्नर कौन है यहाँ पे? Brigadier B D Mishra ji. Then यहीं पे अगर मैं पूछूं एक wild life wild life sanctuary का नाम बताओ तो कौन सी रहेगी? Eagle nest wild life sanctuary. ये इंपॉर्टेंट वाली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे who has been appointed as the executive chairman of Samsung Electronics. Samsung Electronics के नए एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन बने हैं? देखो, जो पुराने एग्जीक्यूटिव चेयरमैन थे ना, उनका निधन हो गया, जिसकी वजह से अब उनके बेटे ने ये चेयरमैन की पोस्ट संभाली है। तो उन कौन अपॉइंट किए गए हैं अभी नहीं? जे वाई ली। और इन जे वाई ली को ही एक और नाम से जाना जाता है, ली जे योंग। ठीक है, ये बेटे हैं, ये पहले वाइस चेयरमैन थे सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स के, लेकिन इनके फादर के निधन के बाद जो निधन के बाद ये अब डायरेक्टर चेयरमैन बन गए हैं सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स की। काफी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे seventh edition of under 17 women's world cup की। ये कहां पर हुआ, किस कंट्री के द्वारा होस्ट किया गया था? तो इंडिया के द्वारा होस्ट किया गया। इंडिया इंडिया में भी तीन सिटीज ने, तीन स्टेट्स ने इसको होस्ट किया। एक तो थी गोवा, ओडिशा एंड महाराष्ट्र के द्वारा इसको होस्ट किया गया था। देखो सबसे पहले क्या हुआ था, फीफा ने ना एआईएफएफ को बैन कर दिया था, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को, due to third party involvement. लेकिन इस बैन को फिर ओवरथ्रू कर दिया गया, वापस ले लिया गया। और फिर इस बैन के दौरान ये भी बोला गया था कि जो सेवेंथ एडिशन का under 17 women world cup India host करने वाला था उसको भी कैंसिल कर दिया था, होस्टिंग राइट्स उसके ले लिए थे। लेकिन जब ये सस्पेंशन हटाया तो वापस से इनको होस्टिंग राइट दे दिए गए और अब इन तीन स्टेट्स में इनको होस्ट कराया गया था seventh edition of under 17 women world cup. इसमें सेवेंथ एडिशन में विजेता कौन सी कंट्री रही, वो रही स्पेन। कोलंबिया को फाइनल्स में हरा के स्पेन ने ये अपना टाइटल जीत लिया है। काफी इंपॉर्टेंट रहेगी ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड न्यूज, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया। ये एक बुक है जो कि किनके द्वारा ऑथर की गई है, तो याद रखेंगे ये book Reni Naba, I repeat Reni Naba ji, ये एक फ्रेंच ऑथर है, इनके द्वारा इस बुक को ऑथर किया गया न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया। बेसिकली ये जो न्यूक्लियर इमरजेंसी है उसके ऊपर बात की गई यहाँ पर, और जो आपका पाकिस्तान, चाइना और है इनके द्वारा साउथ सी में या साउथ एशिया में जो भी आपका थ्रेट पोजेस किया जाता है ऑफ न्यूक्लियर इमरजेंसी से रिलेटेड, न्यूक्लियर वेपन से रिलेटेड, उसके बारे में ये बुक ऑथर की गई न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया, जो किसके द्वारा, रेनी नाबा जी के द्वारा इस बुक को ऑथर किया गया है। नेक्स्ट आ जाते हैं राष्ट्रीय एकता दिवस। देखो राष्ट्रीय एकता दिवस को ही एक और नाम से जाना जाता है नेशनल यूनिटी डे। काफी इंपॉर्टेंट, सबसे पहले देख लेते हैं कब ऑब्जर्व किया जाता है, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को ऑब्जर्व करते हैं। किसकी बर्थ एनिवर्सरी होती है इस दिन? आयरन मैन ऑफ इंडिया की। आयरन मैन ऑफ इंडिया की बर्थ एनिवर्सरी के दिन हम ऑब्जर्व करते हैं राष्ट्रीय एकता दिवस। कौन थे iron man of India? Sardar Vallabh Bhai Patel, ठीक है, ये आपके थे iron man of India. Sardar Vallabh Bhai Patel का बर्थ एनिवर्सरी कब? थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को, और इन्हीं के बर्थडे के दिन हम ऑब्जर्व करते हैं राष्ट्रीय एकता दिवस। अगर हम इनकी बात करें सरदार वल्लभ भाई पटेल की, ये पहले डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर बने थे इंडिपेंडेंट इंडिया के, एज वेल एज ये पहले होम मिनिस्टर भी बने थे इंडिया के, ठीक है। <clears throat> तो याद रखेंगे इस साल 2022 में 147th बर्थ एनिवर्सरी ऑब्जर्व की गई हमने सरदार वल्लभ भाई पटेल की, और हर साल हम 31 अक्टूबर को ऑब्जर्व करते हैं राष्ट्रीय एकता दिवस, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट, इसको याद रखेंगे।
फिर अगर क्वेश्चन आ जाए कि पहली बार हमने राष्ट्रीय एकता दिवस कब ऑब्जर्व किया था या world unit national unity day कब ऑब्जर्व किया था, तो 31 अक्टूबर 2014 को हमने पहली बार ये डे ऑब्जर्व करा था।
ठीक है, फिर महाराष्ट्र की बात करें, इन्होंने टॉप किया in the list of states with maximum number of beneficiaries under Atmanirbhar Bharat Rozgar Yojana. फिर दिल्ली पुलिस की बात करें, इन्होंने ई लर्निंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया उन्नति के नाम से टू स्किल स्कूल ड्रॉप आउट्स के लिए। पहला ड्रोन मेला कहाँ पे हुआ था? ग्वालियर मध्य प्रदेश में हुआ था। इसी के साथ साथ याद रखेंगे, अगर मैं पूछूं बिगेस्ट ड्रोन मेला कहाँ पे हुआ था, तो वो न्यू दिल्ली में होता, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट किया था। थर्ड ऑर्गेनिक एक्सपो भी न्यू दिल्ली में ही हुआ था। अगर क्वेश्चन आ जाता है कि जरा बताओ सेमिकॉन इंडिया कहाँ हुआ था, बेंगलोर में हुआ था। सेमिकॉन सेमीकंडक्टर को डेवलप करने के लिए कौन सी स्टेट अभी घोषित की गई है, वो है गुजरात। कौन सी दो कंपनीज ने एमओयू साइन किया, फॉक्सकॉन एंड वेदांता। ठीक, फिर आ जाते हैं गवर्नमेंट ने फाउंडेशन स्टोन ले किया फॉर माँ उमिया धाम डेवलपमेंट प्रोजेक्ट अहमदाबाद गुजरात में। अहमदाबाद गुजरात में ही याद रखेंगे थर्टी सिक्स नेशनल गेम्स हो रहे हैं अभी। फिर ओडिशा ने इंक किया एक pact with UNCDF to launch Mission Shakti living labs for financial empowerment of women. Escort wild life sanctuary कहां पर है? उत्तराखंड में, और इसको इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं ओलाफ शोल्ज़, इनको अपॉइंट किया गया जर्मनी का new chancellor. Asia power index 2021 की बात करें तो इंडिया की रैंक रहेगी fourth as the most powerful country in Asia. Forbes का हम देख चुके हैं कि वर्ल्ड की 100 मोस्ट पावरफुल वीमेन में निर्मला सीतारमन का हमारा 37 पोजीशन आती है और नायका की फाल्गुनी नहीं है, आपकी 88 पोजीशन पे। फिर वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2022 की बात करें, India is among the most unequal countries. India ने अज्यूम की chairmanship of the R A T S S C O. World talent ranking report की बात करें तो इंडिया की क्या रैंक रहेगी, 56, और यहाँ पे टॉप किसने किया, स्विट्जरलैंड ने इस टॉप में स्पॉट में टॉप कराया।
तो फ्रेंड्स ये तो हो गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब आ जाते हैं इसके अलावा जो और आज के current affairs हैं, जैसे अगर मैं बात करूं, अगर आपसे पूछा जाए कि एक manufacturing set, manufacturing facility setup की गई है एक मिलिट्री एयरक्राफ्ट को प्रोड्यूस करने की, वो है C two nine five. C two nine five ये एक मिलिट्री एयरक्राफ्ट है, इसके बनाने की, इसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए एक फाउंडेशन स्टे ले किया गया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, कहां पर? वडोदरा गुजरात में। तो याद रखेंगे एक defence military aircraft C two five nine को मैन्युफैक्चर करने के लिए फैसिलिटी को सेटअप करने की बात की गई, कहां पर? वडोदरा गुजरात में। काफी इंपॉर्टेंट, इसको याद रखेंगे। ये विल बी सेटअप, ये जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है किसके द्वारा सेटअप की जाएगी? बाय इंडिया के Tata advance system limited and Spain के एयरबस डिफेंस एंड स्पेस के द्वारा ये आपकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को सेटअप करा जाएगा। फिर इसके बाद याद रखेंगे, हम देख ही चुके हैं पार्ट टू प्राइड, ये क्या था, थीम पे बेस्ड था
ट्वेल्थ डिफेंस एक्सपो जो कि ट्वेल्थ एडिशन था, 18 से 22 अक्टूबर के बीच में हुआ था, गांधीनगर गुजरात में हुआ था। और यहीं पर क्या बात की गई कि रक्षा मंत्री अवार्ड फॉर एक्सीलेंस 2021-22 के लिए डिफेंस मिनिस्टर के द्वारा दिया गया किस कंपनी को? डाटा पैटर्न्स इंडिया लिमिटेड, जो कि एक Chennai Tamil Nadu based defence and aerospace electronic system provider company रहेगी। काफी इंपॉर्टेंट, इसको मार्क करेंगे। नेक्स्ट आ जाता है, इंडिया पहली बार होस्ट करेगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की काउंटर टेररिज्म कमेटी को। आई रिपीट, पहली बार इंडिया होस्ट करने वाला है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की council, uh, counter terrorism committee. Basically क्या है, टेररिज्म से रिलेटेड हम कैसे स्टेप्स ले सकते हैं, टेररिज्म के खिलाफ हमें क्या-क्या स्टेप्स लेने चाहिए, उसको कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, उनके खिलाफ हमें क्या-क्या, अ, पहले से प्रिपेयर रहना चाहिए अगर फ्यूचर में कोई भी दिक्कत आती है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में एक एट अ ग्लोबल स्केल हम यहाँ बात की और ऑल अराउंड द वर्ल्ड से ग्लोबल लीडर्स यहाँ पे प्रेजेंट थे। तो ये जो मीटिंग थी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की काउंटर टेररिज्म कमेटी, दो दिन की मीटिंग थी। एक दिन हुई 28 अक्टूबर को, एक दिन थी 29 अक्टूबर को। 28 अक्टूबर को मुंबई में एंड 29 अक्टूबर को ये दिल्ली में कंडक्ट कराई गई थी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसको याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट हम और इसी के दौरान ना एक और टर्म आ जाता है सामने, वो था द दिल्ली डिक्लेरेशन। वो क्या था? The Delhi declaration. ये दिल्ली डिक्लेरेशन बेसिकली क्या था कि जो नई टेक्नोलॉजीज आ रही है, इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज, उनको टेररिस्ट के खिलाफ यूज करना, इसके लिए एक पैक्ट साइन किया गया जो कि न्यू दिल्ली में साइन किया गया था, उसी को दिल्ली डिक्लेरेशन बोला गया। नेक्स्ट आ जाते हैं, नेक्स्ट बात की जा रही है पीएम श्री स्कूल्स की। हम देख चुके हैं पीएम श्री स्कूल्स क्या है, ताकि स्कूल्स को ऑल अराउंड इंडिया अपग्रेड किया जा सके, और इसके लिए एक एमओयू साइन किया गया 13 स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज में, जिसमें केवीज आ जाते हैं, एनवीएस आ जाते हैं, इनके साथ एमओयू साइन किया गया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ, ताकि जो स्कूल्स हैं अराउंड 14,500 स्कूल ऑल ओवर इंडिया को अपग्रेड किया जाएगा with the help of local bodies, local government, आपका जो स्टेट गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, इनके द्वारा मिलके यहाँ पे स्कूल्स को बेटर करने की बात की गई, क्योंकि अगर स्कूल्स बेटर होंगे तो बच्चों को एजुकेशन अच्छी मिलेगी, उनकी कॉग्निशन और अच्छी डेवलप होगी एंड फ्यूचर में वही इंडिया की ग्रोथ में हेल्प करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाते हैं आंध्र प्रदेश, नॉर्थ ईस्ट का पहला फिश म्यूजियम कहाँ पर लोकेटेड है? तो नॉर्थ ईस्ट का पहला फिश म्यूजियम आपका अरुणाचल प्रदेश में लोकेटेड रहेगा, ठीक। फिर इसी के साथ साथ जैसे मैंने अभी बताया था आपको 43.59 करोड़ रुपीस की मदद से ये प्रोजेक्ट को डेवलप किया जाएगा। और इसी में आपका याद रखेंगे ट्रेन, अ, तारेन फिश फार्म। इस तारेन फिश फार्म को अपग्रेड करके बना दिया गया इंटीग्रेटेड एक्वा पार्क, और इंटीग्रेटेड एक्वा पार्क में ही आपका ये फिश म्यूजियम लोकेटेड रहेगा। और इसी फिश म्यूजियम में multiple fish species, almost all fish species of across the district और यहाँ पे ये लोकेटेड रहेंगे। तो ये पहला फिश म्यूजियम है नॉर्थ ईस्ट का, कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट आ जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट एक एक्सरसाइज रहेगी क्योंकि इसका भी पहला एडिशन हमें देखने को मिला, वो है I M T ट्राइलेट। I M T का मतलब इंडिया, मोजाम्बिक और तहरीन और Tanzania, sorry India, Mozambique and Tanzania, इन तीनों कंट्रीज के द्वारा मिलके अभी पहली एक I M T ट्राइलेट एक्सरसाइज कंडक्ट कराई गई। लोकेशन क्या रहेगी, कहाँ पे ये एक्सरसाइज होगी? ये होगी टंजानिया में, ठीक है। फिर याद रखना है ये मिलिट नेवीज के बीच में ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई गई। इंडिया की नेवी ने इस एक्सरसाइज में पार्ट किया in the first edition of I M T trilet. फिर क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंडिया की तरफ से किस आईएनएस इंडियन नेवल शिप ने पार्टिसिपेट किया in this 3 day long exercise, जो कि 27 से 29 अक्टूबर के बीच में हुई, टंजानिया लोकेशन रहेगी, यहाँ पे हुई थी। तो जो आईएनएस है वो है तरकश, ठीक है। आईएनएस तरकश ने पार्टिसिपेट किया, जहां पे हम देखते हैं आपका चेतक हेलीकॉप्टर्स भी थे और मार्कोस जो कि एक स्पेशल फोर्स है मरीन कमांडोज की, उसने भी यहाँ पे पार्टिसिपेट किया फ्रॉम इंडियन साइड। तो याद रखेंगे आईएमटी ट्राइलेट कहाँ पे हुई थी? टंजानिया में हुई थी। 3 दिन लंबी एक्सरसाइज थी, इंडिया, मोजाम्बिक और टंजानिया के बीच में ये एक्सरसाइज हुई थी। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे नए प्रेसिडेंट इलेक्ट किए गए हैं ब्राजील के, कौन है? लुइस इनाशियो लूला दे सिल्वा। आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, ये वो नए प्रेसिडेंट हैं ब्राजील के। नेक्स्ट आ जाते हैं ICAR, Indian Council of Agricultural Research का एक डिपार्टमेंट है एसबीआई, जो है शुगरकेन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट। तो आईसीएआर एसबीआई के जो नई अभी वीमेन डायरेक्टर अपॉइंट, और जो ये पहली वीमेन, वीमेन डायरेक्टर अपॉइंट की गई है वो है डॉक्टर जी हेमा प्रभा। इस क्वेश्चन को ऐसा भी पूछा जा सकता है कि पहली वीमेन डायरेक्टर कौन अपॉइंट की गई है आईसीएआर एसबीआई की, वो है डॉक्टर हेमा प्रभा। और ये 111 साल ओल्ड इंस्टीट्यूशन है आईसीआर का एसबीआई। इसी में क्वेश्चन एक नॉर्मली भी पूछा जा सकता है कि कौन नई डायरेक्टर अपॉइंट की गई है, लेकिन जो ज़्यादा चांसेस क्वेश्चन पूछने के हैं कि पहली वीमेन डायरेक्टर कौन अपॉइंट की गई, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे किनको एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बनाया गया है सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स का, वो है जे वाई ली। ये वाइस चेयरमैन थे अभी सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स के, लेकिन इनके फादर का निधन हो गया और ये अपने फादर को रिप्लेस करेंगे to become the new chairman. और इनके फादर कौन थे? ली कुन ही। इनको रिप्लेस करके ये अब नए चेयरमैन बनने वाले हैं सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स के, जे वाई ली या फिर जे जी योंग, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे जी और सोनी का मर्जर हुआ, जिसमें इन्होंने तीन हिंदी चैनल्स को बेचने की बात की to address the anti competition concerns. ठीक है, media group Sony and Zee have agreed to sell three Hindi channels Big Magic, Zee Action and Zee Classic. Competition Commission of India के द्वारा ये प्रपोज किया गया कि जी सोनी मर्जर डील के बारे में and they subject to certain modifications on 4 अक्टूबर 2022। ठीक है, और इन्हीं ने कंपटीशन, क्योंकि हम देखते हैं कि अब ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स भी आ गए हैं जो कि है ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म। फिर आप देखते हैं कि अब जो यूट्यूब वगैरह का ज़्यादा क्रेज चल रहा है, लोग जो टीवी देखते हैं बहुत कम देखते हैं। आपके ओ टी टी प्लेटफॉर्म कितने सारे हैं, नेटफ्लिक्स, सैमसंग, अमेजॉन प्राइम, फिर आपका आ जाता है डिज्नी हॉटस्टार। तो इन सब पे लोग ज़्यादा अपना टाइम स्पेंड करते हैं। जो मूवी पहले देखने जाते थे इनकी जगह वो यहाँ पर देखना पसंद करते हैं, तो जिसकी वजह से आप ये कह सकते हैं कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और इसी चलते इन्होंने ये तीन चैनल बेचने की बात की। नेक्स्ट हम बात करेंगे फीफा के अंडर 17 वीमेंस वर्ल्ड कप की। जो ये फीफा सेवेंथ एडिशन था, पहली चीज़ तो ये याद रखेंगे, फीफा के अंडर 17 वीमेंस वर्ल्ड कप का इंडिया में होस्ट कराया गया था। इंडिया की तीन सिटीज में हुआ था, गोवा, उड़ीसा और महाराष्ट्र में। किन्होंने यहाँ पे ये टाइटल जीता? स्पेन के द्वारा ये टाइटल जीता गया कोलंबिया को फाइनल में हराकर। नेक्स्ट आ जाता है Yonex French Open badminton tournament. ठीक है, इसके बारे में हम देखें तो पहली चीज आपको ये याद रखनी है जो इंपॉर्टेंट है कि मेन सिंगल टाइटल में कौन जीते? विक्टर एक्सेल्सन, ये डेनमार्क से बिलोंग करते हैं। वीमेन सिंगल टाइटल जीता ही बिंग जियाओ ने, ये चाइना से बिलोंग करती हैं। और फिर मेंस डबल कैटेगरी इंपॉर्टेंट आ जाता है क्योंकि यहाँ पे जो विजेता रहे वो दोनों इंडियन थे, स्वात, सात्विक साईराज रानिक रेड्डी एंड चिराग चंद्रशेखर सेठी। इनके द्वारा ये आपका मेंस डबल टाइटल को जीता गया और यही इंपॉर्टेंट बनता है इस पर्टिकुलर न्यूज से जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट आ जाते हैं मैक्स वर्स्टेपन। मैक्स वर्स्टेपन एक काफी फेमस फार्मूला वन ड्राइवर हैं। ये रेड बुल के लिए ड्राइव करते हैं, बेल्जियन डच ये बिलोंग करते हैं एंड इन्होंने अभी Mexico City Grand Prix title को जीता। इस Mexico City Grand Prix title को जीतने के बाद ये पहले एफ वन रिकॉर्ड, मतलब इस टाइटल को जीतने के बाद ये एफ वन रिकॉर्ड बनाया इन्होंने to win the most number of wins in a particular season. काफी इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा wins in a particular season जीतने वाले व्यक्ति कौन बन गए हैं? मैक्स वर्स्टेपन बन गए हैं, जो कि रेड बुल के लिए ड्राइव करते हैं। फिर इसी के साथ साथ इस पर्टिकुलर इवेंट में जो कि है मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स, इसमें सेकंड पोजीशन किन की रही? वो है लुइस हैमिल्टन, जो कि यूके से बिलोंग करते हैं, मर्सिडीज के लिए ये ड्राइव करते हैं और इन्हीं को नाइटहुड अवार्ड से सम्मानित किया गया था बाय प्रिंस चार्ल्स। ये सेकंड पोजीशन पे रहे। थर्ड पोजीशन पे आ जाते हैं सर्जियो पेरेज, जो कि रेड बुल के ही ड्राइवर हैं, मैक्सिको से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और ये मैक्सिको सिटी ही ग्रैंड प्रिक्स में इन्होंने पार्टिसिपेट किया और ये अपने ही सिटी कंट्री में थर्ड पोजीशन पे आए। फिर बात करते हैं जॉर्ज रसल की, ये फोर्थ पोजीशन पर आए, ये याद रखेंगे।
ठीक है, याद इंपॉर्टेंट। फिर हम बात कर रहे थे किनकी, मैक्स वर्स्टेपन की। इन्होंने रिकॉर्ड बनाया for the most number of wins in a particular season और इन्होंने रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया माइकल शुमाकर का जो 2004 में बनाया था एंड सेबेस्टियन वेटल का जो 2013 में बना था for 13 wins in a particular season.
Uttarakhand के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी के द्वारा मिल्क प्राइस इंसेंटिव स्कीम को लॉन्च किया गया। किनके द्वारा लॉन्च किया गया? उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी के द्वारा। पहली स्टेट जिन्होंने हेल्थ केयर सेक्टर में ड्रोन को यूज किया था वो भी उत्तराखंड थी। फिर अगर मैं नीति आयोग की बात करूं, इन्होंने ई सवारी इंडिया इलेक्ट्रिक बस कोलिशन को लॉन्च किया with C E S L and W R I. इन्होंने नीति आयोग ने, और इन्होंने ही हजार अटल टिंकरिंग लैब्स को स्टैब्लिश किया जम्मू एंड कश्मीर में। इन्हीं के द्वारा याद रखेंगे एक रिपोर्ट रिलीज की गई थी जिसमें बताया कि इंडिया सबसे less amount of amount of money spend करता है in terms of research and development per capita. ठीक है, और फिर रिसर्च एंड डेवलपमेंट की मैं बात करूं तो कर्नाटका को अपॉइंट किया गया था, मतलब कर्नाटका ने अपॉइंट, अडॉप्ट किया था रिसर्च एंड डेवलपमेंट पॉलिसी को। और अगर ऐसा पूछ ले क्वेश्चन ट्रिकी फॉर्मेट में कि वो स्टेट का नाम बताओ जो कि बेस्ट स्टेट है फॉर रिसर्च एंड डेवलपमेंट, वो भी आपकी कौन सी है? कर्नाटका। फिर एयरटेल ने पार्टनर किया इन्वेस्ट इंडिया के साथ to launch Airtel India startup innovation challenge. Fortune India's most powerful women in India list 2021 में निर्मला, निर्मला सीतारमन जो कि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, इन्होंने टॉप किया है। फिर अगर यहीं पे एक चीज याद रखेंगे, ये तो हमने देखा कि निर्मला सीतारमन ये most powerful women in India है 2021 के लिए। अगर यही डाटा अगर मैं वर्ल्ड के लिए कह दूं कि most hundred most powerful women world की कौन है, तो निर्मला सीतारमन जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर है थर्टी सेवन पोजीशन पे आती है, और नायिका की फाल्गुनी नैयर ये आपकी 88 पोजीशन पे आती है।
नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे national unity day. National unity day को एक नाम से और जाना जाता है, वो है राष्ट्रीय एकता दिवस। ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? 31 अक्टूबर को। किनकी मेमोरी में ये ऑब्जर्व किया जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की मेमोरी में, जिनको हम आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता था। ठीक है, यही हमारे पहले डेप्टी प्राइम मिनिस्टर बने थे इंडिपेंडेंट इंडिया के, और यही पहले हमारे होम मिनिस्टर भी थे इंडिपेंडेंट इंडिया के। 2022 में वन फोर्टी सेवेंथ बर्थ एनिवर्सरी हमने ऑब्जर्व की थी ऑफ सरदार वल्लभ भाई पटेल। लेकिन आपको याद रखना है, जो नेशनल यूनिटी डे पहली बार ऑब्जर्व किया गया था वो 2014 में ऑब्जर्व किया गया था। नेक्स्ट आ जाता है वर्ल्ड सिटीज डे। 31 अक्टूबर को हम ऑब्जर्व करते हैं वर्ल्ड सिटीज डे को। इसकी जो थीम रहेगी वो है better city better life, act local go to go global. I repeat, theme क्या रहेगी? Better city better life, act local to go global. ये आपकी थीम रहेगी वर्ल्ड सिटीज डे की, जो कि हम 31 अक्टूबर को ऑब्जर्व करते हैं।
नेक्स्ट आ जाता है वर्ल्ड सेविंग्स डे, ये हम 30 अक्टूबर को ऑब्जर्व करते हैं। फिर जो इंपॉर्टेंट डे आपको याद रखना है वो है विजिलेंस अवेयरनेस वीक। हम जो 31 अक्टूबर से लेके 6 नवंबर तक हम इसको ऑब्जर्व करेंगे वो है विजिलेंस अवेयरनेस वीक। काफी इंपॉर्टेंट ये डे याद रखेंगे, ठीक है। विजिलेंस अवेयरनेस वीक याद रखेंगे। This week is annually across week in which birth anniversary of Sardar Sardar Vallabh Bhai Patel falls on 31 October, अभी हमने पढ़ा इसके बारे में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, इसी की एक थीम याद रखेंगे, ये किस थीम पे बेस्ड है? Corruption free India for a developed nation. I repeat, corruption free India for a developed nation. ये थीम रहेगी विजिलेंस अवेयरनेस वीक की, जो कि 31 अक्टूबर से लेकर 6 नवंबर के बीच में हम ऑब्जर्व करते हैं। फिर आ जाता है फ्रेंड्स, ये तो थे हमारे करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं आपके इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स जो आपकी क्विक रिवीजन में बहुत हेल्प करने वाले हैं। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने फाउंडेशन स्टोन ले किया for C two nine five aircraft manufacturing के लिए, जो कि कहां पर होगी? वडोदरा गुजरात में। डिफेंस एक्सपो का बारहवां एडिशन हुआ था गांधीनगर गुजरात में 18 से 22 अक्टूबर के बीच में। फिर हम बात करते हैं for the first time India host करेगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की काउंटर टेररिज्म कमेटी की मीटिंग को, जो कि मुंबई एंड दिल्ली में हुई थी। फिर यहीं पे यूएनएससी ने एक दिल्ली डिक्लेरेशन को अडॉप्ट किया कि हम नई टेक्नोलॉजीज को यूज करेंगे टू फाइट टेररिज्म। तेरह स्टेट्स एंड तीन यूनियन टेरिटरीज ने एक एमओयू साइन किया विद मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, ताकि जो पीएम श्री स्कूल स्कीम के अंडर स्कूल्स को अपग्रेड किया जा सके। अरुणाचल प्रदेश को नॉर्थ ईस्ट का पहला फिश म्यूजियम मिला एट तारिन। जीईसीए ने अप्रूव किया commercial cultivation of GM mustard को। देन इंडिया ने पार्टिसिपेट किया in the first ever trilateral military exercise, जो कि है मोजाम्बिक एंड तंजानिया के साथ, जिसको आईएमटी नाम से बोला गया, ट्राइलेट, आईएमटी ट्राइलेट। और ये हुई कहां पर थी, लोकेशन क्या रहेगी इसकी? तंजानिया। नेक्स्ट है लुइस इनाशियो लूला दे सिल्वा, इनको नए प्रेसिडेंट को अपॉइंट किए गए हैं ब्राजील के। डॉक्टर जी हेमा प्रभा ये इंपॉर्टेंट रहेंगी, क्यों? क्योंकि ये पहली वीमेन डायरेक्टर बनी है आईसीआर एसबीआई की। फिर जे वाई ली, ये जे वाई ली को अपॉइंट किया गया नया चेयरमैन ऑफ सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स। इन्होंने और अपने फादर को रिप्लेस किया to become the new chairman because इनके फादर का निधन हो गया था। फिर जी सोनी मर्जर की बात करें, इन्होंने प्लान किया to sell three Hindi channels to avoid the to address the competition concerns. फिर seventh edition of under 17 women's world cup की बात करें तो किन्होंने जीता? ये स्पेन में जीता। कहाँ, किस कंट्री के द्वारा होस्ट किया गया था? इंडिया। और इंडिया में भी कहाँ पर हुआ था ये? उड़ीसा, गोवा एंड महाराष्ट्र में। देन 2022 की Yonex French Open badminton titles की आप हाईलाइट्स पढ़ सकते हैं, मैंने अभी जैसे पढ़ाया था कि वीमेन मैन डबल टाइटल किन्होंने जीता, दोनों इंडियन थे। फिर मैक्स वर्स्टैपन की बात करें, इन्होंने Mexico City Grand Prix title को जीता और इस टाइटल के विन के साथ ये most number of wins in a season के हकदार बन गए, इन्होंने रिकॉर्ड सेट किया। ये रेडबुल के लिए ड्राइव करते हैं और ये बेल्जियन डच हैं। फिर एक फ्रेंच ऑथर की बात करेंगे, रेनी नाबा, इन्होंने एक नई बुक ऑथर की न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया और न्यूक्लियर वार्निंग की बात की गई क्योंकि पाकिस्तान और चाइना दोनों यहाँ पे एक थ्रेट पोजेस करते हैं in the South Asia. Then आ जाता है नेशनल यूनिटी डे, जिसको राष्ट्रीय एकता दिवस भी बोला जाता है, 31 अक्टूबर को ऑब्जर्व किया जाता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल की बर्थ एनिवर्सरी के दिन हम इसको ऑब्जर्व करते हैं और 2014 में इसको पहली बार ऑब्जर्व किया गया था। World cities day, world savings day दोनों हम 31 अक्टूबर को ऑब्जर्व करते हैं। और एक थीम याद रखनी है, विजिलेंस अवेयरनेस वीक, जो कि 31 अक्टूबर से 9 नवंबर के बीच में ऑब्जर्व किया जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, ये मार्क करेंगे, ठीक है। करप्शन के खिलाफ बात की जाती है यहाँ पे, करप्शन के खिलाफ हमें बात करनी है और वहाँ पे करप्शन को कम करना है ताकि हमारा नेशन ग्रो कर सके। तो फ्रेंड्स ये तो थी आज की न्यूज़। अब आ जाते हैं आपके होमवर्क पर। पहला question, who is the most generous person in India as per the Hurun report. Next आ जाता है जयपुर एयरपोर्ट, ये कहाँ पर लोकेटेड है और बता दो साथ साथ कि जेवर एयरपोर्ट भी कहाँ पर लोकेटेड है। नेक्स्ट आ जाता है 22वें वर्ल्ड ब्लॉकचेन समिट, ये कहाँ पर हुई थी। चौथा question, first global police metaverse कहाँ पे हुआ था, ये मैं बता देता हूँ, इंटरपोल के द्वारा कराया गया था। आप मुझे लोकेशन बता दो कि कहाँ पर हुआ था। पांचवा question, fourteenth tribal youth exchange programme कहाँ पर कराया गया था, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चन हैं, ये हम लास्ट वीडियो में कवर कर चुके हैं, तो आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं ये। तो फ्रेंड्स अगर सेशन पसंद आया और आप चाहते हैं ऐसा सेशन हम फ्यूचर में लाते रहें तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप नए हमारे साथ जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब हमें ज़रूर से करें। हम डेली बेसिस पे Daily Current Affairs की वीडियो डालते हैं, इसी के साथ साथ हम monthly current affairs as well as weekly current affairs की वीडियो भी आपके लिए अपलोड करते हैं। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, हम टॉपिक वाइज current अफेयर्स भी अपलोड करते हैं जिसमें आपके national affairs, international affairs, sports, defence, आपकी apps and web portal, science से रिलेटेड क्वेश्चंस, जो भी आपके क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे हमारे द्वारा कवर किए जाते हैं। बहुत अच्छा सेशन रहता है। इसी के साथ साथ आप हमारे क्विज को भी अटेम्प्ट कर सकते हैं जो कि पेड यूजर्स के लिए ही रहेगा, आपको उसके लिए कोर्स परचेज करना पड़ेगा। कैरियर्स क्लाउड हमारी मोबाइल एप्लीकेशन है, ये आपके एंड्रॉयड यूजर्स के लिए ही रहेगी। इसको आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर आप हमारे सारे कोर्सेज को चेक कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा सेशन रहेगा फ्रेंड्स, बहुत अच्छी चीज़ें हम आपको एक जो कहते हैं ना one stop solution current affairs के लिए, तो वो ये चैनल आपके लिए रहेगा। So that's all for the day, thank you and have a nice day.
That's all for the day friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 7677333862, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड I will make sure कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल affairscloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं।
कोड और याद रखना वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।